कहा जाता है कि अगर कभी भी तीसरा विश्व युद्ध हुआ तो वो पानी को लेकर होगा, लेकिन फिलहाल भारत के दो राज्य कर्नाटक और तमिलनाडु ये दोनों आपस में ही पानी के लिए लड़ रहे हैं। भारत के दक्षिणी हिस्से में कर्नाटक के ब्रह्मगिरी पर्वत से निकलती कावेरी नदी, जो तमिलनाडु से होते हुए बंगाल की खाड़ी में जा गिरती है। इस कावेरी नदी का पानी दोनों राज्यों के लिए तकरार का एक कारण बना हुआ है और ये आज से नहीं है बल्कि काफी पुराना विवाद है। क्या है ये विवाद, क्यों है, आइए मेरे साथ जानते हैं। मेरा नाम है नीतू और आप देख रहे हैं IANS TV. कर्नाटक और तमिलनाडु के बीच एक बार फिर से कावेरी नदी के पानी के बंटवारे को लेकर ठन गई। जानकारी के लिए बता दें कि कर्नाटक में कांग्रेस की सरकार है तो वहीं तमिलनाडु में डीएमके और कांग्रेस के गठबंधन की सरकार है। दोनों राज्यों के बीच वैसे तो कावेरी नदी का ये विवाद आज़ादी से पहले का है, लेकिन कुछ साल पहले supreme court ने इसे सुलझा दिया था। लेकिन हाल ही में एक बार फिर कर्नाटक और तमिलनाडु के बीच इसे लेकर झगड़ा शुरू हो गया है और झगड़ा इतना बढ़ गया है कि एक बार फिर मामला supreme court जा पहुंचा है। तमिलनाडु जहां कर्नाटक से होते हुए पानी गुजरती है, वहां की सरकार ने supreme court में याचिका दाखिल कर कर्नाटक को चौबीस हजार क्यूसेक पानी छोड़ने का आदेश देने की मांग करी। इतना ही नहीं, इस मुद्दे पर कर्नाटक में कांग्रेस ने 23 अगस्त को ऑल पार्टी मीटिंग तक बुला ली है। कर्नाटक के डिप्टी सीएम डीके शिवकुमार ने कहा, अपने राज्य की रक्षा करना हमारा कर्तव्य है, क्योंकि कर्नाटक के किसानों को पानी नहीं मिल रहा है। इस साल बारिश अच्छी नहीं हुई है और डैम्स में भी पानी बहुत कम है, इसलिए हम इस मुद्दे पर चर्चा करना चाहते हैं। बता दें कि ये अभी का विवाद उनके ही बयान पे शुरू हुआ है, जब उन्होंने ये कहा था कि वो तमिलनाडु को पानी देने की स्थिति में नहीं है। इस मामले को तमिलनाडु supreme court ले गई। उन्होंने चौबीस हजार क्यूसेक पानी छोड़ने का आदेश की मांग की है। इसी बीच कर्नाटक सरकार ने तमिलनाडु को दस हजार क्यूसेक पानी देने की भी बात कर दी। कावेरी नदी के जल का विवाद इतना लंबा क्यों है? कावेरी घाटी में हिस्सा केरल का है और समंदर से मिलने से पहले ये पुडुचेरी के कराईकल से होकर गुजरती है। कावेरी नदी की लंबाई तकरीबन 750 किलोमीटर है। ये नदी कुशाल नगर, मैसूर, श्रीरंगपट्टनम, तिरुचिरापल्ली, तंजावुर और मलाईदुथुरी जैसे शहर से होकर गुजरती है। ये दोनों ही राज्य सिंचाई के लिए पानी की ज़रूरत की वजह से कावेरी के मुद्दे पर दशकों से लड़ते आ रहे हैं। तब से लेकर अभी तक दोनों राज्यों के सरकार लड़ते रहे हैं। कभी ट्रिब्यूनल से फैसला निकलता है तो कभी कोर्ट से फैसला, लेकिन कोई खुश नहीं होता। बाद में कर्नाटक सरकार भी supreme court पहुंच गई। फिर आया supreme court का फैसला। 16 फरवरी 2018 को supreme court ने कर्नाटक का पानी बढ़ा दिया।
तो तमिलनाडु का पानी घटा दिया। supreme court ने यह फैसला दिया था कि कर्नाटक को हर साल 284,000 मिलियन क्यूबिक पानी मिलेगा, जबकि तमिलनाडु को सालाना 404,000 मिलियन क्यूबिक पानी देने को कहा गया था। केरल के हिस्से में 30,000 मिलियन क्यूबिक और पुडुचेरी के 7,000 मिलियन क्यूबिक पानी आया था। इसके अलावा supreme court ने कर्नाटक को आदेश दिया कि वो हर साल तमिलनाडु को 177.27 थाउजेंड मिलियन क्यूबिक पानी देगा। ये पानी बिलीगुंडुल डैम से छोड़ा जाएगा।